आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है आज इस वीडियो में हम शुद्ध और अशुद्ध पदार्थों के बारे में जानेंगे क्या आप बाजार खरीदारी करने जाते हैं? अगर आप आजकल बाजार में दिख रहे दूद, घी, जूस, त्यादी के डिब्बों को गौर से देखें तो सभी डिब्बों पर शत्प्रतिशत शुद्ध या शुद्ध लिखा पाएंगे क्या आप बता सकते हैं कि आखिर शुद्ध का अर्थ क्या है? आप और मेरे जैसे साधारन व्यक्तियों के लिए अगर किसी भी वस्तु में मिलावट नहीं है तो हमारे अनुसार वो वस्तु शुद्ध है लेकिन क्या वैज्ञान किया परिभाशा में भी शुद्ध वस्तुओं का यही अर्थ है? नहीं जब एक वैज्ञानिक किसी पदार्थ को शुद्ध प्योर कहता है तो इसका तातपर्य है कि उस पदार्थ में मौजूद सभी कण समान रासाइनिक प्रकृति के है एक शुद्ध पदार्थ प्योर सब्स्टिंस एक ही प्रकार के कणों से मिल कर बना होता है तो अब आप सोच रहे होंगे कि अशुद्ध पदार्थ क्या होते हैं? जो पदार्थ दो या दो से अधिक शुद्ध अव्यवों के मिलने से बनते हैं अशुद्ध पदार्थ, इंप्योर सब्स्टिंस कहलाते हैं इन्हें हम मिश्रण, मिक्स्चर भी कहते हैं आईए अब हम शुद्ध और अशुद्ध पदार्थों के बारे में कुछ उदाहरणों द्वारा और जाने आईए हम नमक का उदाहरण ले क्या नमक एक शुद्ध पदार्थ, प्योर सब्स्टिंस है इसके लिए हम पहले इस बात की जाज करेंगे कि क्या नमक एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बना है यहां आप नमक में मौझूद सोडियम क्लोराइट के कणों को देख सकते हैं क्या ये कण एक समान है बिलकुल, नमक की संरचना सोडियम क्लोराइट के समान अड़ों से बना है इसलिए हम कह सकते हैं कि नमक एक शुद्ध पदार्थ, प्योर सब्स्टिंस है दोस्तों, हम जानते हैं कि नमक सोडियम क्लोराइट के अड़ों से बना है क्या हम नमक को किसी भौतिक प्रक्रिया द्वारा सोडियम और क्लोरीन के तत्वों में प्रिथक कर सकते हैं? नहीं, इसलिए हम कह सकते हैं कि शुद्ध पदार्थों को हम किसी भौतिक प्रक्रिया द्वारा अन्य प्रकार के तत्वों में प्रिथक नहीं कर सकते हैं. क्या आप और शुद्ध पदार्थों के उदाहरण सोच सकते हैं? जी हाँ, चीनी, जल, सोना, हीरा, ये कुछ और शुद्ध पदार्थों के उदाहरण हैं। क्या एक किलो चीनी और दस किलो चीनी के अभिलाक्षनिक गुण एक समान है? बिल्कुल, इससे हम ये निश्कष निकाल सकते हैं कि शुद्ध पदार्थों के अभिलाक्षनिक गुण एक समान रहते हैं। आईए, अब हम चीनी और पानी के गोल को देखें। क्या ये शुद्ध पदार्थ है? चलिए, इस प्रशन का उत्तर हम एक क्रिया कल्प द्वारा ग्याद करें। एक बीकर में हम इस चीनी और पानी के घोल को लें और फिर उसे बर्नर की सहायता से गर्म करें। आप क्या देखते हैं? बिल्कुल ठीक! वाश्पी करण के कारण पानी में घुली शरकरा पानी से प्रिथक हो जाती है। लेकिन क्या हम शरकरा या जल को किसी भौतिक प्रक्रिया द्वारा उनके अव्यवों में प्रिथक कर सकते हैं? नहीं! इस क्रिया कल्प से हम ये निश्कश निकाल सकते हैं कि चीनी और पानी का घोल एक अशुद्ध पदार्थ या मिश्रण है जो दो शुद्ध पदार्थ चीनी और पानी से मिल कर बनता है क्या आप और अशुद्ध पदार्थों के उदाहरण सोच सकते हैं? पोटाशियुम परमैंगनेट और पानी का गोल चाय, मिट्टी ये कुछ और अशुद्ध पदार्थों के उदाहरण है जो एक या एक से अधिक शुद्ध अव्यवों से मिलकर बने है दोस्तों आशा है कि आपको शुद्ध और अशुद्ध पदार्थों Pure and Impure Substances की अच्छी समझ हो गई है अगले विडियो में हम अशुद्ध पदार्थों या मिश्रन के प्रकारों के बारे में जानेंगे